जेहिंत नमस्कार दोस्तों मैं विराड चोदरी स्वाग करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल कमांडो केड़ में में दोस्तों आज का ये वीडियो इस्पेसली बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स भी और आपके मन में भी कहीं न कहीं ये होगा कि ऐसे सीडी की जो नई विकेंशी की गोश्ना हुई है एक लाग तीस जार पदों पर को इस्टेबल पर तो बहुत सारे बच्चे बोलें सर ये रियल है या फेक है या क्या वाक्य ये विकेंशी जल्दी आने वाली है या एक जनवरी जो इसकी एक्जाम डेट आपको दी थी आप सभी को पता आपने ओपिसला वीडियो देखा था जिसमें मैंने इसका नोटिस भी आपको दिखाया था नहीं तो आप जाके देख सकते हैं पी आई बी की ओपीशल वेबसाइट पे परेस इनफॉर्मेशन बिरो की ओपीशल वेबसाइट पे एक नोटिस डिलावा है उसमें जाके देख सकते हैं कि कॉंस्टेपल यानि CEPF में कॉंस्टेपल पदों पर एक लाग तीस जार पदों की बढ़ती जिसका एगजाम एक जनवरी दोजार तोबीस में होगा यानि इससे शुरू होगा अब इसके बाद में यह क्यों ज़्यादा बढ़ गए कि SSGT की पर ठीक है भी बढ़ती नहीं आएगी कभी नहीं आएगी अगर आप एक छोटी सी चीज़ अगर आप धान में देखोगे SSGT 2022 वाली जो वेकेंश वाली चल रही है ओपीशली इस वेकेंश की जो नोटिफिकेशन आनी थी वो कौन से महीने में आनी थी वो आनी थी दिसंबर में यह दिसंबर महा में यह वेकेंश की नोटिफिकेशन आनी थी लेकिन आई कौन से महीने में अक्टूबर में आ गई ठीक है इसके बाद में SSAGD की आज से पहले जितनी भी भड़ती हैं आपने देखिए उन सभी में एक चीज़ आपने देखिए होगी कि फिजिकल जो होता है SSAGD का उसमें लगभग 30 से 45 दिन लिये जाते हैं यनि 30 दिन से 45 दिन तक समय लेते ही लेते हैं हर बार लेकिन इस बार फिजिकल जो मिला है बचों उसमें सिर्फ 12 से 13 दिन लिये गए हैं यनि आप सोचे कि डिपार्मेंट कितना जल्दी इस भड़ती को कलोज करने जा रहा है कि अभी आपके अपरेल के महीने में फिजिकल शुरू होंगे और महीं स्टार्टिंग में बंद हो जाएंगे महीं अन्तर तक इसका रिजल्ट को करके जून जुलाइ में इनके मेडिकल हो जाएंगे यानि जून के महीने में SSGD के मेडिकल हो जाएंगे इस बढ़ती के तो उसके बाद में क्या पचा फाइनल मेड तो जुलाई में इसकी फाइनल मेड आ जाएगी तो अब नई वेकेंसी आएगी आएगी इसमें कोई संदे नहीं है SSGD में जैसे ही पिछली वेकेंसी क्लोज नई वेकेंसी की विगपती जारी हो जाती है और आप सोचे कि वेकेंसी जब शुरू ही थी तब से इसका टार्गेर दिया गया गया विदेन इयर यहनि एक साल के अंदर अंदर इस बढ़ती को कराया जाएगा अब आप सोचे हो तो एक साल भी नहीं लगा रहे हैं कि अक्टूबर के महीने में आई तो अक्टूबर महीने तक बारा महीने होते हैं वो बारा महीने नहीं लगा रहे हैं या दो साल, बारा मुने नहीं सोरी, दो साल का समय लगता था, SSGD की कोई भी भरती, दो साल से पहले कम्प्लीट नहीं होती थी, वो भरती आज नो महीने में होने जा रही हैं, विदन नाइन मन्थ वो कलोज हो रही है, तो आप सोचिए, अगर अगली वेकेंसी नहीं लानी होती, तो इतना जल्दी नहीं होती, अभी लगबग जितने सेंटर दिये हैं, फिजिकल के लिए, इस से पहले आज तक कभी इतने सेंटर नहीं दिये हैं, सिर्फ दस दिन के अंदर, और वही मेडिगल सेंटर रहेंगे, और दस दिन के अंदर अंदर सारे बत्सों का मेडिगल हो जाएगा, तो सोचिए कि यह भरती जब जुलाई में कम्प्लिट हो जाएगी, तो नई वेकेंसी आनी आनी है, आपको जुन जुलाई, या जुलाई का जो SSE का कलेंडर आएगा, उसमें आप देख लेना, CEPF में कौश्टेबल परदों पर भरती 100% बताएंगे आपको, तो नई वेकेंसी है, मैं यह नहीं बोलता, आपको कि कितने परदों पर आएगी, कब आएगी, लेकिन यह मान के चलीगे, जुन जुलाई के कलेंडर में इसके बारे में, अवज से आपको जान कारी मिलेगी, कि इसकी नोटिफिकेशन कब आएगी, इसलिए आज से आपको तयारी करनी चाहिए, SSE GD की, जो बच्चे टार्गेट बना के चला रहे हैं, SSE GD को, क्योंकि कुछ बच्चे से हैं, जो आर्मी की रंणिंग 162 मिटर नहीं कर पाते हैं, या उनकी फिजिकल जो, जैसे कुछ SSE GD में छूट भी होती है, वो फिजिकल डिपार्मेंट में नहीं किलिर कर रहे हैं, जैसे मान के चलीजे, SSE GD में 162 सेंटिमेंटर चाहिए, लेकिन आर्मी में तो 170 सेंटिमेंटर चाहिए, तो उन बच्चों के लिए, इस्पेसली लड़कियों के लिए, ये विकेंशी जो SSE GD को टार्गेट मान के चलते हैं, उनको अभी से SSE GD के तयारी करने चाहिए, क्योंकि आपके सामने 6 मंद का समय मिलेगा, जो बच्चा आज से तयारी करेगा, मैं यही नहीं बोलता कि आप हमारे अग्रीम बेच से ही तयारी करो, SSE GD के लिए जो हम अग्रीम बेच से लाते हैं, उसकी कोई यह नहीं बोलता कि मैं उससे ही से तयारी करो, या Academy आख्ये तैयारी करो, आप कहीं से भी तैयारी करो, किताब से तैयारी करो, नोट बुक से तैयारी करो, पुराने नोट से तैयारी करो, यूटूब से तैयारी करो, कहीं से भी करो, लेकिन तैयारी करो, क्योंकि तैयारी कर आप आज से करोगे, तब ही सेलेक्शन होगा, अ में कोई संधे नहीं कि इससे पहले इस प्रकार का कभी भी नहीं हुआ पहली नोटिफिकेस अन्याज थी कि शेयर पीप की तरफ से प्रेस इन्फोर्मेशन ब्यूरो की तरफ से जो कि सारे उनके ट्विटर अकाउंट पर डाली हुई है गरम मंत्रा लेकि वो साइट है ओफिस्यल उस पर जानका रही है तो उसके मद्यम से भी एक लाग तीस जार पर बढ़ती दिखाए जा रही है हो सकता है कि वह एक लाग त बढ़तियां थी तो सरकार भी इस मूड में है कि ज्यादा से ज्यादा युवाओं को संगटित कर सके ज्यादा रोजगार के आउसर पैदा कर सके उसी इस बढ़ती की जो इस पीड देखने को आ रही है इससे पहले हमने कभी नहीं देखिए ससी की इतनी ज्यादा स्पीड तो विदन ये ये नई विकेंस है आपके सामने आने वाली है आज से ही आपको इसके तयारी करनी चाहिए जय हिंद जय भारत